sawan में किन पांच राशियों पर बरसेगी महादेव की कृपा? भगवान शिव का प्रिय sawan मास दो दिन बाद शुरू होने वाला है। ग्रह नक्षत्रों के संयोग से इस महीने में पांच राशि वालों की किस्मत के दरवाजे खुल सकते हैं। पंचांग के अनुसार इस बार भगवान शिव का प्रिय sawan मास बाईस जुलाई सोमवार से शुरू हो रहा है और उन्नीस अगस्त सोमवार तक रहेगा। इस महीने में ग्रहों के कई शुभ योग बनेंगे, जिसके चलते पांच राशि वालों की किस्मत चमक जाएगी और इन्हें dhan labh के साथ साथ और भी कई फायदे हो सकते हैं। यानी कि कहा जाए कि sawan ka mahina इन पांच राशि वालों के लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा तो गलत नहीं होगा। ज्योतिषियों की माने तो इस sawan में शुक्रादित्य राजयोग, शश राजयोग बन रहा है। इसका लाभ पांच राशि के लोगों को मिलने वाला है। ऐसे में इन राशियों पर महादेव की कृपा बरसेगी। आइए जानते हैं कौन सी है ये पांच राशियां। नंबर एक, मेष राशि। मेष राशि वालों को होगा dhan labh. sawan महीने में इस राशि वालों को dhan labh के कई मौके मिलेंगे। अटका हुआ पैसा भी इस समय मिल सकता है। पैतृक संपत्ति के मामले यदि अटके हुए हैं तो वो भी इस दौरान सुलझ सकते हैं। रोगों से छुटकारा मिलेगा। कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए ये समय किसी वरदान से कम नहीं है। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। आपके द्वारा किए गए कार्यों की सराहना होगी। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। भगवान शिव की आराधना करने से मनवांछित फल की प्राप्ति हो सकती है। नंबर दो, सिंह राशि। सिंह राशि वालों को मिलेगी गुड न्यूज़। इस राशि के स्वामी सूर्य हैं और sawan के महीने में इस राशि में लक्ष्मी नारायण राजयोग बनेगा। इससे आपको खूब लाभ हो सकता है। आपकी कमाई में बरकत आएगी और इसी के साथ घर में सुख शांति आएगी। यदि आप कारोबारी हैं तो अच्छा खासा मुनाफा भी हो सकता है। इस राशि के लोगों के लिए sawan ka mahina बहुत ही अधिक शुभ फल देने वाला रहेगा। कर्ज से मुक्ति मिलेगी, संतान सुख मिलेगा और समाज में मान सम्मान की वृद्धि भी होगी। sawan ka mahina सिंह राशि वालों के जीवन में चमत्कारिक बदलाव देखने को मिलेंगे। भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी, घरेलू सुख बढ़ेगा, यात्रा लाभकारी सिद्ध होगी। पर्सनल व प्रोफेशनल रूप से आप उन्नति करेंगे। इस अवधि में आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है। नंबर तीन, तुला राशि। तुला राशि वालों को बिजनेस में होगा फायदा। इस राशि के लोगों को बिजनेस में फायदे के योग बन सकते हैं। कोई बड़ी डील भी इस दौरान होगी जिसका फायदा लंबे समय तक मिलेगा। नौकरी में भी प्रमोशन के योग बन सकते हैं। पारिवारिक जीवन सुख शांति से बीतेगा।
नंबर चार, मीन राशि। मीन राशि वाले रहेंगे खुशहाल। इस राशि के लोगों को sawan में खुश रहने के कई मौके मिलेंगे। ये परिवार के साथ धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं। संतान की उपलब्धि के सभी को खुशी मिलेगी। नौकरी बिजनेस की स्थिति में सुधार होगा। बैंक बैलेंस में वृद्धि होगी। इस समय लिए गए निर्णय सही साबित होंगे। नंबर पाँच, धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए sawan ka mahina खास है। भगवान शिव की कृपा से आपकी आर्थिक परेशानियां दूर होंगी। वैवाहिक जीवन में सुधार होगा। आय के नए साधन बनेंगे। आर्थिक रूप से उन्नति करेंगे। किसी प्रिय समाचार की प्राप्ति हो सकती है। इस दौरान प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए समय शुभ है। मेहनत करने से कार्यों में सफलता जरूर हासिल करेंगे। पारिवारिक जीवन सुखमय रहेगा। sawan में पाना चाहते हैं भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद, करें ये पांच काम, कार्य होंगे सफल, बढ़ेगी सुख समृद्धि। एक, sawan में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए प्रत्येक दिन बेल पत्र अर्पित करें। बेल पत्र पर आप ओम नमः शिवाय या राम लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। ऐसा करने से आपको महादेव का आशीर्वाद प्राप्त होगा, मनोकामनाएं पूरी होंगी। बेलपत्र भगवान शिव को बहुत प्रिय है, इसके बिना शिव जी की पूजा पूरी नहीं होती है। दो, शिव कृपा प्राप्ति के लिए आप पूजा के समय शिव चालीसा का पाठ करें। समापन के समय शिव जी की आरती करें। आरती करने से पूजा पूर्ण होती है। आरती करने से पूजा की कमियां दूर होती हैं। तीन, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जलाभिषेक करने से देवों के देव महादेव प्रसन्न होते हैं। ऐसे में आप श्रावण के हर दिन शिवजी का नियमित गंगा जल या साफ पानी से अभिषेक करें। उस दौरान ओम नमः शिवाय मंत्र का उच्चारण करते रहें। ऐसा करने से शिव कृपा मिलेगी और जीवन सुखमय होगा। चार, sawan माह में शिव कृपा पाने का एक और उपाय है। सोमवार व्रत श्रावण करने से आपकी विशेष मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती हैं। इसमें आप नियम पूर्वक व्रत करें और शिवजी की विधि विधान से पूजा करें। माता पार्वती संग शिव पूजा करने से अखंड सौभाग्य प्राप्त होता है। दाम्पत्य जीवन सुखमय होता है। विवाह में होने वाली देरी भी खत्म होती है और जल्द विवाह के योग बनते हैं।
पाँच, रोग, गृह दोष, शारीरिक कष्ट, मानसिक पीड़ा, अकाल मृत्यु, काल सर्प दोष आदि से मुक्ति के लिए sawan में आपको रुद्राभिषेक कराना चाहिए। भगवान शिव का रुद्राभिषेक कराने से कार्यों में सफलता, धन दौलत में वृद्धि, उत्तम स्वास्थ्य आदि की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही।